मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल Story Lovers में स्वागत है। ओके गाइस, एफएफ का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने सुना था कि विंग के आंखों से आंसू की एक बूंद झलक गई थी। अब आगे सब रात को सोते हैं और अपने अपने फ्लैशबैक में चले जाते हैं। पंद्रह साल पहले जब लेंजा पंद्रह साल का था, वो बिल्कुल भी कोल्ड हार्टेड क्रूल नहीं था। वो भी एक नॉर्मल चाइल्ड था। वो अपने मॉम और डैड से बहुत प्यार करता था। लेकिन लेंजा एक ऐसे मंजर से गुजरा जिसने उसकी पूरी लाइफ बदल के रख दी। पंद्रह साल का लेंजा अपने पेरेंट्स से कहता है, डैड जल्दी चलिए ना, हम लेट हो जाएंगे। आज आप दोनों को मेरे स्कूल जाना है, टीचर को आपसे बात करनी है। मिसेस लैन कहती है, तुम इतनी जल्दी क्यों मचा रहे हो, थोड़ा सा टाइम तो दो, बस दो मिनट दो, मैं अभी तैयार नहीं हुई हूँ। लेंजा कहता है, मॉम आप ऐसे भी बहुत ब्यूटीफुल लग रही हो, बस अब चलो। मिस्टर लैन अपनी वाइफ से कहते हैं, अब चलते हैं, नहीं तो ये हमारा दिमाग ख़राब कर देगा। मिस्टर और मिसेस लैन अपने बेटे के साथ कार में बैठकर स्कूल के लिए निकल जाते हैं, लेकिन बहुत सारी कार उनका पीछा कर रही थी। लेकिन लैन फैमिली तो अपनी मस्ती में थी। अचानक से मिस्टर लैन के कार के आगे बहुत सारी कार आ जाती है, जिसके कारण उन्हें अपनी कार को रोकना पड़ता है। मिसेस लैन अपने हस्बैंड से कहती है, ये क्या है, इन्होंने ऐसे हमारे कार के आगे अपनी गाड़ियाँ क्यों लगा दी? मिस्टर लैन कहते हैं, मैं देखता हूँ अभी। जब मिस्टर लैन अपनी कार से बाहर निकलते हैं तो सामने उनका बिजनेस पार्टनर था, उसके हाथ में बंदूक थी और वो बहुत सारे गुंडे अपने साथ लाया था। मिस्टर लैन कहते हैं, आप यहाँ क्या कर रहे हैं और ये क्या तरीका है, आपने हमें रोका क्यों है? उनका बिजनेस पार्टनर कहता है, मैं तुम्हें इस ज़िंदगी से आज़ाद करने वाला हूँ, क्योंकि तुम्हारे जाने के बाद सारा बिजनेस मेरा हो जाएगा। मिस्टर लैन कहते हैं, तुम पागल हो गए हो क्या, तुम ऐसा नहीं कर सकते। उनका बिजनेस पार्टनर सीधा मिस्टर लैन के सीने में एक गोली मार देता है। ये आवाज़ सुनकर मिसेस लैन भी कार से बाहर निकल जाती है और वो एक गोली मिसेस लैन के सीने में भी मार देता है। उनका बिजनेस पार्टनर पागलों की तरह हंस रहा था और वहाँ पर खड़ी जनता एक फैमिली को ऐसे बर्बाद होता हुआ देख रही थी। उस समय ऐसा कोई भी नहीं था जो लैन फैमिली की मदद के लिए आगे बढ़ा हो। लैंजा भी कार से बाहर निकल जाता है। वो लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा था कि कोई उनकी मदद करे, लेकिन वहाँ पर खड़े लोग सिर्फ मूक दर्शक बने हुए थे। लैंजा अपने मॉम और डैड की खून से सनी हुई बॉडी को अपने गोद में लेकर रो रहा था। उनका बिजनेस पार्टनर कहता है, बच्चे तुम्हें रोने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम भी अपनी फैमिली के पास जाने वाले हो। ऐसा कह के वो एक गोली लैंजा के सीने में भी मार देता है। वो बिजनेस पार्टनर वहाँ से चला जाता है। पूरी लैन फैमिली रोड पे खून से सनी हुई पड़ी थी। अचानक से उनकी दुनिया ही उजड़ गई थी। लेंजा मिस्टर मिसेस लैन रोड पर पड़े थे, लेकिन वहाँ पर खड़े लोगों की अभी भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि कोई भी उनकी मदद करे।
उस भीड़ में खड़े हुए लोगों में से कोई एक भी जना सामने नहीं आया उस मरते हुए फैमिली को बचाने के लिए। ऐसे भी ये उनके घर के सदस्य तो थे नहीं जो उन्हें परवाह हो। उसी रोड से एक बहुत बड़ी कार जा रही थी। जब वो कार उस एक्सीडेंट वाले स्पॉट पर रुकी तो उस कार में से एक पचपन साल का इंसान बाहर निकला, जिसकी पर्सनैलिटी काफ़ी दमदार लग रही थी। उसके सारे कपड़े ब्लैक थे। वो कोई नॉर्मल इंसान नहीं लग रहा था। वो इस दुनिया का माफिया किंग था जो अपने काम से कहीं जा रहा था। लेकिन जब उसने रोड पर भीड़ देखी तो उसने अपनी कार को वहीं रोक दी। उस माफिया किंग का नाम वेन रोहान था। वो गुस्से से वहाँ खड़े लोगों को देखता है और कहता है, तुम लोगों को अपनी ज़िंदगी पर शर्म नहीं आती? कैसे कायर बनकर यहाँ पर खड़े हो और जिन्हें तुम्हारी मदद की ज़रूरत है तुम उनकी मदद भी नहीं कर रहे। अगर तुम किसी की मदद नहीं कर सकते तो तमाशा देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैन रोहान अपने लोगों को कहता है कि तीनों को मेरे कार में डालकर हॉस्पिटल लेके चलो। वैन रोहान उन्हें हॉस्पिटल लेके आता है। डॉक्टर उन्हें इन्फॉर्म करते हैं कि लेडी और जेंट्स तो काफ़ी समय पहले ही मर गए, लेकिन बच्चे की सांसें अभी चल रही है, ऑपरेशन करना पड़ेगा। वैन रोहान डॉक्टर से कहता है, पैसों की चिंता बिल्कुल मत करना, उस बच्चे को बचाने की पूरी कोशिश करो। डॉक्टर अपना काम स्टार्ट कर देते हैं। पूरे चार घंटे ऑपरेशन चलता है और लेंजा की जान बच जाती है। लेंजा को एक प्राइवेट रूम में शिफ्ट कर दिया जाता है। जब लेंजा को होश आता है तो वैन रोहान उससे मिलने जाता है। लेंजा कहता है, मुझे अपने मॉम डैड से मिलना है, मुझे उनके पास जाना है, कहाँ है वो? मुझे उनके पास ले चलो। वैन रोहान लेंजा के बालों को प्यार से सहलाता है और कहता है, मैं उन्हें बचा नहीं पाया, हॉस्पिटल लाने से पहले ही उनकी मौत हो गई थी। अब लेंजा की आंखों में आंसू थे। लेंजा कहता है, सारे लोग बुरे होते हैं, कोई किसी की मदद नहीं करता। सब वहाँ पर खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। वैन रोहान कहता है, तुम शांत हो जाओ और आराम करो, अभी तुम्हें आराम करने की ज़रूरत है। समय बीतता है, वैन रोहान लेंजा को अपने साथ ले जाता है क्योंकि लेंजा का अब इस दुनिया में कोई नहीं था और उसका एडमिशन स्कूल में कराता है। लेंजा को पता था कि वैन रोहान माफिया किंग है। वो कहता है, अंकल मुझे भी माफिया वर्क में शामिल होना है, मुझे सब कुछ सीखना है, मैं बदला लेना चाहता हूँ। वैन रोहान कहता है, अभी तुम बहुत छोटे हो, तुम ट्रेनिंग कैसे करोगे? लेंजा कहता है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ उनसे बदला लेने के लिए। वैन रोहान कहता है, ठीक है। लेंजा चार साल की बहुत ही हार्ड ट्रेनिंग करता है, लेकिन धीरे धीरे लेंजा बहुत ज़्यादा क्रूर होता जा रहा था। उसे किसी पर कोई दया नहीं आती थी। जब वो लोगों की आंखों में अपने लिए डर देखता था तो उसे बहुत अच्छा लगता था, उसके दिल को सुकून मिलता था।
अब लेंजा उन्नीस साल का हो गया था और वो बदला लेने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया था। लेंजा अपने लोगों की मदद से अपने डैड के बिजनेस पार्टनर को अपने बेसमेंट में लेके आता है। बिजनेस पार्टनर कहता है, तुम लोग कौन हो और मुझे यहाँ क्यों लेके आए हो? वो लोग कहते हैं, ये बात तो तुम्हें हमारे सर ही बता सकते हैं। कुछ देर बाद लेंजा भी बेसमेंट में आ जाता है। बिजनेस पार्टनर लेंजा को देखते ही पहचान गया था। वो कहता है, तुम मरे नहीं, तुम जिंदा कैसे हो सकते हो? लेंजा कहता है, तुम्हें मारे बिना मैं कैसे मर सकता हूँ? तुम्हें तुम्हारी सही जगह तो पहुँचा दूँ। वो आदमी कहता है, प्लीज़ मुझे जाने दो, मैं सब कुछ तुम्हारे नाम कर दूँगा। लेंजा उसके मुंह पर कुछ पेपर फेंकता है और कहता है, साइन करो। वो आदमी भी साइन कर देता है और कहता है, अब मुझे जाने दो। लेंजा कहता है, तुम इतनी जल्दी क्यों हैं? उस दिन तुम बहुत हंस रहे थे, पहले हंस के तो दिखाओ। फिर लेंजा कहता है, मैंने कहा हंसो। वो डर डर के हंस रहा था। लेंजा टूल की मदद से उसका पूरा जबड़ा बाहर निकाल देता है, जिसके कारण उसके मुंह से खून निकल रहा था। फिर लेंजा उसके हाथ की एक एक उंगलियों को काटने लगता है और कह रहा था, इन्हीं हाथों से तुमने बंदूक पकड़ा था ना। वो आदमी दर्द बर्दाश्त नहीं कर पाता और वो मर जाता है। लेकिन लेंजा का गुस्सा शांत नहीं हुआ था। लेंजा उसके सीने पर चाकू से जब तक वार करता है जब तक उसका दिल नज़र नहीं आने लगता। लेंजा के लोग कहते हैं, सर अब वो मर चुका है, उसे छोड़ दीजिए। लेकिन लेंजा किसी की नहीं सुन रहा था। लेंजा उसे और टॉर्चर करना चाहता था, लेकिन वो पहले ही मर गया, जिसके कारण लेंजा सेटिस्फाई नहीं हो पाया। लेंजा कहता है, तुम इतने कमज़ोर कैसे हो सकते हो, होश में आओ, मैंने तो अभी कुछ स्टार्ट भी नहीं किया और तुम मर भी गए। मैंने इस दिन का बहुत इंतज़ार किया है। एक आदमी वैन रूहान को बुला के लाता है क्योंकि लेंजा को संभालना मुश्किल हो रहा था। वैन रूहान जब नीचे आता है वो देखकर बिल्कुल हैरान हो जाता है, कोई इतना क्रूल कैसे हो सकता है। वैन रूहान लेंजा को ज़बरदस्ती वहाँ से लेके जाता है और कहता है, लेंजा बस करो, अब वो मर गया है, अब लैंड कंपनी तुम्हारी हो चुकी है, तुम ऐसे बिहेव मत करो जिसके कारण लोग तुमसे डरने लगे, तुम्हें नॉर्मल होना होगा। समय बीतता है, अब लेंजा बीस साल का था और उसका माफिया वर्ल्ड में बहुत नाम था। लोग उसके नाम से ही डरते थे। लोग दुआ करते थे कि उनका सामना कभी भी लेंजा से ना हो। लेकिन वैन रूहान को लेंजा की चिंता थी क्योंकि जैसे जैसे दिन बीत रहे थे लेंजा बहुत ज़्यादा कोल्ड होता जा रहा था। वो कभी भी स्माइल नहीं करता था, वो ज़्यादा किसी के पास नहीं जाता था, उसे लोगों को बुरे तरीके से मारने में मज़ा आता था। वो बीस साल का हो गया था और वो कभी भी किसी ओमेगा के पास नहीं गया था। वैन रूहान को डर था कि ऐसे तो ये पूरी ज़िंदगी अकेला ही रह जाएगा।
उसे पास से बाहर निकलना होगा। वैन रोहान लैंजा को अपने पास बुलाता है और कहता है, लैंजा अगर तुमने एक टास्क कंप्लीट कर दिया तो नेक्स्ट माफिया किंग मैं तुम्हें बना दूंगा, मैं अपनी जगह तुम्हें दे दूंगा। लैंजा कहता है, अंकल मुझे क्या करना होगा? वैन रोहान कहता है, मैं तुम्हारा एडमिशन कॉलेज में करा रहा हूँ, तुम्हें वहाँ पर अपनी स्टडी पूरी करनी होगी और अगले तीन साल तक कॉलेज के किसी भी स्टूडेंट को ये पता नहीं चलना चाहिए कि तुम माफिया से कनेक्शन रखते हो, यानी तुम्हें एक नॉर्मल स्टूडेंट बन के रहना होगा और अपना गुस्सा कंट्रोल करना होगा। तुम कॉलेज में किसी भी स्टूडेंट पर हाथ नहीं उठा सकते। मैं तुम पर अपने लोगों से नज़र रखवाऊंगा और मुझे तुम्हारे बारे में हर बात बताएंगे, इसलिए कुछ भी करने से पहले सोच लेना कि तुम्हें नेक्स्ट माफिया किंग बनना है या नहीं। अगर तुम अपने टास्क को कंप्लीट नहीं कर पाए तो मैं वी जाओ को नेक्स्ट माफिया किंग बना दूंगा और तुम्हें अपनी पूरी ज़िंदगी उसके अंडर काम करना होगा, क्योंकि तीन साल बाद मैं अपनी जगह से हट रहा हूँ, इसलिए मुझे किसी को तो चुनना ही होगा। लैंजा कहता है, ठीक है मैं तैयार हूँ। वैन रोहन कहता है, फिर तुम कल से कॉलेज जाने की तैयारी कर लेना, मैं कॉलेज में तुम्हारे बारे में बात कर लूँगा। लैंजा हाँ मैं अपना सर हिलाकर वहाँ से चला जाता है। वैन रोहान कॉलेज के प्रिंसिपल से लैंजा के एडमिशन के बारे में बात कर लेता है। वैन रोहान अपने मन में कहता है, कॉलेज की लाइफ इतनी भी आसान नहीं है, तुम्हें अपने जूनियर के साथ बैठकर पढ़ाई करनी होगी। देखते हैं तुम उन लोगों की बदतमीजी सह भी पाते हो या नहीं, क्या पता तुम्हें वहाँ कोई दोस्त मिल जाए। नेक्स्ट डे लैंजा तैयार होता है और बाहर जाने लगता है, लेकिन पीछे से वैन रोहन रोक लेते हैं और कहते हैं, लैंजा तुम ऐसे कॉलेज जाओगे? क्या तुम किसी का खून करने जा रहे हो जो तुमने अपने जेब में गन रख रखी है? और पूरा ब्लैक पहन के मत जाओ, मैं जो तुम्हारे लिए कपड़े लेके आया हूँ वो कपड़े पहनो। लैंजा कहते हैं, अंकल अब ये क्या है? वैन रोहन कहता है, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो। लैंजा कहता है, ठीक है। फिर वो कमरे में जाकर कपड़े चेंज करता है और गन अंकल को दे देता है। लैंजा कहता है, अब ठीक है? वैन रोहन कहता है, याद रखना कॉलेज में तुम्हें अपना गुस्सा कंट्रोल करना है, किसी भी बच्चे को डराना मत। लैंजा कहता है, जैसे मैं उन सबको खा जाऊंगा। लैंजा कॉलेज पहुंच जाता है। आज कॉलेज में काफ़ी सारे स्टूडेंट नए आए थे। लैंजा प्रिंसिपल रूम में जाकर अपने क्लास के बारे में पता करता है। लैंजा कहता है, ये क्या है, मैं फर्स्ट ईयर में पढ़ूंगा, वहाँ पर तो सब मुझसे छोटे होंगे। प्रिंसिपल कहता है, सर आपके अंकल ने कहा है, आप उनसे बात कर लीजिए। लैंजा कहता है, ठीक है मैं जा रहा हूँ। लैंजा क्लास में जाता है और अपना इंट्रोडक्शन देता है। क्लास के स्टूडेंट बात कर रहे थे और कह रहे थे, लगता है ये तीन साल से फेल हो रहा है, तभी तो ये हम सबसे बड़ा है। लैंजा सबकी बातों को इग्नोर करता है और अपनी सीट पर जाकर बैठ जाता है।
इधर विंग कह रहा था, ब्रदर जल्दी करो ना, हम लेट हो रहे हैं। जियांग चेंग कहता है, अब तुम क्या चाहते हो, मैं अपनी कार को और कितना तेज चलाऊं? तुम चाहते हो हमारा एक्सीडेंट हो जाए? मुझे पता है आज तुम्हारा कॉलेज में फर्स्ट डे है, लेकिन मेरा दिमाग ख़राब मत करो, हम बस जल्दी ही पहुंच जाएंगे। कुछ समय बाद जियांग चेंग और विंग भी कॉलेज पहुंच जाते हैं। जियांग चेंग विंग को प्रिंसिपल रूम लेके जाता है। फिर वो दोनों विंग की क्लास के बारे में सब कुछ पता कर लेते हैं। जियांग चेंग विंग को उसके क्लास तक छोड़ता है और कहता है, किसी से कोई पंगा मत लेना और जितना हो सके मुसीबत से दूर रहना। विंग कहता है, ठीक है ब्रदर, आप अपनी क्लास में जाओ, मैं अच्छे से बिहेव करूँगा। जियांग चेंग विंग के बालों को सहलाता है, फिर वहाँ से चला जाता है। विंग क्लास के अंदर जाता है और अपना इंट्रोडक्शन देता है। जब विंग अपना इंट्रोडक्शन दे रहा था, सबकी नज़र विंग पर थी, क्योंकि उसकी स्माइल से नज़रों को हटाना बहुत मुश्किल था। जब विंग स्माइल करता था, उसके चेहरे की चमक और बढ़ जाती थी। विंग जाकर लेंजा के बगल में बैठ जाता है। सारे स्टूडेंट कहते हैं, ये पागल है क्या, उस कोल्ड अंकल के पास बैठना ज़रूरी था जिसके चेहरे पर कभी भी स्माइल नहीं रहती। ऐसा लगता है जैसे वो आंखों से ही सबको खा जाएगा। लेंजा ने अभी तक विंग को नहीं देखा था क्योंकि उसने अपनी नज़रें नीचे कर रखी थी। वो अपने गुस्से को कंट्रोल कर रहा था क्योंकि जब से वो क्लास में आया था सारे स्टूडेंट सिर्फ बकवास किए जा रहे थे। विंग अपनी साइड में देखता है, एक बहुत ही हैंडसम अल्फा उसके बगल में था। विंग दोस्ती के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता है और कहता है, हाय, मेरा नाम विंग है और आपका क्या नाम है? लेंजा अपनी नज़रें उठाता है और विंग की तरफ देखता है। फिर वो बहुत ही कोल्ड तरीके से जवाब देता है, बोरिंग। विंग कहता है, ये तो बड़ा अजीब नाम है, बोरिंग। तुमने अपने घर वालों से कुछ कहा नहीं, उन्होंने तुम्हारा ऐसा नाम रखा, तुम्हें अपना नाम चेंज करवा लेना चाहिए। लेंजा गुस्से से विंग की तरफ देखता है। विंग कहता है, ठीक है, मैं कुछ नहीं बोल रहा, बस तुम ये आंखें मुझे मत दिखाओ क्योंकि मुझे तुमसे प्यार हो जाएगा। लेंजा कहता है, सेमलेस। विंग पाउट बनाता है और कहता है, अब तुम मुझे सेमलेस कह रहे हो, क्या मैं तुम्हें ब्यूटीफुल नहीं लगता? विंग लेंजा को तंग करने में बिजी था, तभी एक डस्टर विंग के मुंह पर आके लगता है। जब विंग देखता है ये किसने किया, तो इस बार टीचर गुस्से से विंग को देख रहे थे। टीचर कहते हैं, तुम जब से आए हो बस बोले जा रहे हो, तुम मेरी कोई भी बात सुन भी रहे हो या फिर जो तुम्हारे साइड में बैठा है बस उसे परेशान किए जा रहे हो। विंग कहता है, सर आप कुछ भी पूछ सकते हो, मैंने सुना है जो आपने मैथ में पढ़ाया है। टीचर कहते हैं, ये जानकर अच्छा लगा कि तुम्हें पता है कि यहाँ कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाया जा रहा है। विंग कहता है, बस आप मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं, इसके लिए इतना आभार प्रकट करने की ज़रूरत नहीं है, ये तो मेरा फ़र्ज़ है। टीचर कहते हैं, अपनी बकवास बंद करो और एक्स की वैल्यू बताओ। विंग कुछ देर सोचता है, फिर एक मासूम सा चेहरा बनाकर कहता है, सर मैं आपको क्या बताऊं, मैं पूरे सत्रह साल का हो गया, लेकिन मेरे घर वाले मुझे बॉयफ्रेंड बनाने नहीं दे रहे। वो कहते हैं तुम छोटे हो, जब कोई बॉयफ्रेंड ही नहीं होगा तो एक्स कहाँ से होगा। तो सॉरी, मुझे एक्स की वैल्यू नहीं पता। इस बार पूरी क्लास हंसने लगती है। एक हल्की सी स्माइल लेंजा के चेहरे पर भी आई थी, लेकिन किसी के देखने से पहले वो स्माइल चली गई थी। टीचर गुस्से में कहते हैं गेट आउट। विंग कहता है मैंने कुछ गलत कहा क्या? टीचर कहते हैं मैंने कहा तुम अभी मेरे क्लास से बाहर जाओ। विंग कहता है ठीक है। फिर वो पीछे मुड़ता है और लेंजा को आंख मारता है। लेंजा गुस्से से विंग को आंखें दिखाता है, लेकिन विंग के जाने के बाद वो एक प्यारी सी स्माइल करता है। क्लास के अंदर टीचर ने अपना सर पकड़ रखा था। वो कहते हैं क्या मुझे इस स्टूडेंट को पूरे साल झेलना होगा? मैंने अपने पूरे टीचिंग करियर में ऐसा स्टूडेंट नहीं देखा। पूरी क्लास तो टीचर की ऐसी हालत पर हंस रहे थे, उन्हें तो मज़ा आ रहा था। कुछ स्टूडेंट कहते हैं मुझे तो विंग से दोस्ती करनी है, वो मासूम के साथ साथ कितना कूल भी है। ओके गाइज, आज का पार्ट यहीं रखते हैं। Bye, thank you.